So hi guys my name is Akashdip Mahapatra और AutoCAD 3D playlist को कंटिन्यू करते हुए आज हम इस वाले असाइनमेंट को करेंगे। इससे पहले हम इन चारों असाइनमेंट को कर चुके हैं। 3D playlist का लिंक इस वीडियो के नीचे है और मैं इस असाइनमेंट को करने से पहले ये एज्यूम कर लेता हूँ कि आप मेरे चैनल के अंदर AutoCAD 2D playlist को कंप्लीट कर चुके हो। अगर उस 2D आपको नहीं पता तो आपको शॉर्टकट्स नहीं पता होगा, आप उतना प्रैक्टिस नहीं नहीं किए होंगे तो 3D आपके लिए बहुत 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 मुश्किल होगा, आपको रट्टा मारने जैसा हो जाएगा। ओके तो आप पहले मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप पहले 2D प्लेलिस्ट को चेक करो, उसका, उस प्लेलिस्ट का लिंक भी इस वीडियो के नीचे है और 2D प्लेलिस्ट अगर नहीं भी देखना चाहते हो उसके अंदर एक दो वीडियो देखो और उस प्लेलिस्ट के अंदर तीन सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है, उन तीन इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक भी नीचे दे रहा हूँ। ओके, पचास वीडियो देखने की जरूरत नहीं, सिर्फ तीन वीडियो देखो और एक दो का, एक दो वीडियो का ड्राइंग देख लो तो तुम्हें शॉर्टकट्स भी याद हो जाएगा। ओके, तो फिलहाल मैं इस ड्राइंग को शुरू कर रहा हूँ। ये मैं हमेशा बोलता था कि यहाँ पर देखो ये जो एरो है ये हमारा फ्रंट साइड है, तो हम यहाँ पर फ्रंट साइड से अगर करेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल होगा, हो तो जाएगा, मैं कर लूंगा, पर आपको आप ए, पांचवा नंबर नंबर वीडियो है, okay five five six number video है, तो मैं इतना मुश्किल नहीं करूंगा, मैं इस लेफ्ट साइड से करूंगा। तो लेफ्ट साइड से करने के लिए हमें यहाँ पर व्यू पोर्ट को लेफ्ट पर कन्वर्ट करना होगा, लेफ्ट पर कन्वर्ट कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद देखिए ऊपर नीचे हम बाद में सही कर लेंगे। ओके, थ्री डी रोटेट और थ्री डी मूव का यूज़ करते हुए इसको थ्री सेम कर लेंगे। फिलहाल हम इस पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। हम यहाँ पर एक रेक्टेंगल नहीं लेंगे, हम लाइन लेंगे। एल दबा के एंटर मारूंगा, लाइन एक्टिव होगा, एल दबा के एंटर मारूंगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करूंगा। उसके बाद देखो मेरा लाइन बहुत मोटा मोटा आ रहा है, इसके लिए आपको टू डी प्लेलिस्ट का फर्स्ट वीडियो देखना पड़ेगा। ओके, नहीं तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। पहले टू डी को कंप्लीट करो, उसके बाद थ्री डी पर आओ ऑटोकैड में। टू डी सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम सिक्सटीन दबा के एंटर मारेंगे, उसके बाद ऊपर की तरफ कितना जाएंगे, सिक्स दबा के एंटर मारेंगे, उसके बाद इधर कितना जाएंगे, fifty, fifty minus sixteen plus sixteen thirty two तो होता है एटीन, तो एटीन दबा के मैं एंटर मारूंगा। उसके बाद इधर हम कितना जाएंगे, इधर सिक्स दबा के एंटर मारूंगा, उसके बाद इधर हम कितना जाएंगे, सिक्सटीन दबा के एंटर मारूंगा, काम खत्म। उसके बाद ऊपर कितना उठेंगे, सिक्सटीन उठेंगे, उस सिक्सटीन दबा के एंटर। उसके बाद इधर कुछ भी नहीं हम कर सकते, एस्केप दबाता हूँ, स्पेस दबाऊंगा, स्पेस दबाने से पिछला कमांड एक्टिव होता है, मतलब लाइन कमांड एक्टिव होगा। फिर से यहाँ पर जुड़कर मैं ऊपर की तरफ 42 जाके एंटर मारूंगा। उसके बाद इधर हमें 20 आना होगा, 20 दबा के एंटर, और इधर हमें इसके साथ इसको जोड़ देना है, काम खत्म। उसके बाद इधर एक लाइन लेकर छोड़ दो, उसके बाद फिर से एल एक्स एस्केप दबा के स्पेस दबाओ और यहाँ से एक लाइन इधर ला के छोड़ दो, काम खत्म। ऑर्थो नीचे ऑन रहना ज़रूरी है, नहीं तो ये सीधा लाइन नहीं होगा। उसके बाद टी आर डबल एंटर करके मैं ट्रिम करूंगा। ऊपर ट्रिम का भी ऑप्शन है, देखो मॉडिफाई के अंदर जाऊंगा तो यहाँ पर शायद आपको ट्रिम वगैरह, ओके, यहाँ पर शायद ये रहा, हाँ ये वाला ट्रिम ऑप्शन है, तो इन सारे मैं, मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा, मैं सारे शॉर्टकट यूज़ करूँगा। फिलहाल मैं इसको ट्रिम कर रहा हूँ और इसको भी ट्रिम करूँगा, काम खत्म। उसके बाद हमें यहाँ पर देखना होगा कौन से व्यू पोर्ट पर, आ, हाँ ये वाला व्यू सही है, एकदम असाइनमेंट तरह दिख, असाइनमेंट की तरह दिख रहा है। ओके, उसके बाद हम यहाँ पर प्रेस पुल करेंगे। प्रेस पुल ऑप्शन को क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कितना आएगा? 62 आएगा। 62 दबा के एंटर मार देंगे, काम खत्म। उसके बाद हम इसको प्रेस पुल कितना करेंगे? इसका नाइन करेंगे। नाइन दबा के एंटर मारेंगे, काम खत्म। उसके बाद एस्केप दबा दो, उसके बाद कॉपी करो, इसको क्लिक करो। क्लिक करने के बाद सी पी दबाओ या सी ओ दबाओ, ये वाला ऑप्शन आना चाहिए। एंटर मारो, काम खत्म। उसके बाद हम ये नीचे इस, इस, इस पॉइंट के रेस्पेक्ट पर भी आप कॉपी कर सकते हो या ऊपर वाले पॉइंट का रिस्पेक्ट पे भी कॉपी कर सकते हो। ओके, मैं मिडिल पॉइंट का रिस्पेक्ट पे कॉपी करके इसको इस इस कोन एज वाला मिडिल पॉइंट पर सिलेक्ट कर देता हूँ, काम खत्म, इसके मार दो। तो ये हो गया हमारा बेसिक पार्ट कंप्लीट हो गया। उसके बाद यहाँ पर एक वी टाइप का ऊपर नीचे कुछ है, इसको हम कर लेते हैं। पहले हम यूसीएस को पहले ठीक कर लेते हैं। यूसीएस को ठीक करने का कमांड मैंने क्या बताया था फर्स्ट वीडियो में, थ्री डी प्लेलिस्ट का फर्स्ट वीडियो में मैंने बताया था यूसीएस दबा के डबल एंटर। 2D का जो जो बेसिक कमांड था, जो जो बेसिक नॉलेज है, वो हमने 2D playlist का फर्स्ट वीडियो में बताया था। और 3D का जो जो बेसिक कमांड है, बेसिक को कुछ जो जो सब कुछ जानना चाहिए, वो सब वो सब मैंने 3D playlist का फर्स्ट वीडियो में बताया था। अच्छा, ये ग्रिड लाइन के थोड़ा नीचे चला गया, ये दिखने में अच्छा नहीं लग रहा है, इसको मैं थोड़ा ऊपर उठा देता हूँ। ओके, सिलेक्ट करके इसको थोड़ा ग्रिड लाइन के ऊपर उठाकर इसको मारता हूँ। हाँ, अब मैं दिखने में शांति लग रहा है। ओके, मतलब आंखों का शांति नाम का कुछ होता है ना। ओके, फिलहाल मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ए भी भी कैसे करूँगा, यहाँ पर फिर से लाइन टू लूँगा, एल दबा के एंटर मारूंगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके इधर हम कितना जाएंगे, इधर जाएंगे थर्टी, थर्टी दबा के एंटर मारेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ कितना जाएंगे, नीचे की तरफ फिफ्टीन, फिफ्टीन दबा के एंटर मारेंगे, काम खत्म। उसके बाद इसके मारो, उसके बाद इस लाइन को क्लिक करके इसका इस पॉइंट एक सेकेंड ऑफ, अच्छा इसको हम मूव करेंगे, इसको सिलेक्ट करके एम दबा के एंटर मारो, मूव होगा। इस पॉइंट के रिस्पेक्ट पर मूव करेंगे, सेंटर पॉइंट इसका कहाँ है, हाँ मिल गया, क्लिक करेंगे, काम खत्म। उसके बाद हमें ना एक बार ताकि प्रॉब्लम ना हो, तुम ना इसको फ्रंट व्यू में कर लो, इसको फ्रंट पर कर लो, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। ओके, कभी-कभी बहुत एरर आ जाता है। यहाँ पर मैं एल दबा के एंटर मारूंगा, लाइन लूँगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके यहाँ तक एक लाइन लूँगा, एस्केप मार के स्पेस मारूंगा, फिर से लाइन एक्टिव होगा, यहाँ से यहाँ तक काम खत्म। तो एस्केप मार के इस मिडिल लाइन को डिलीट कर दूंगा। अगर तुम चाहो तो इस पूरे लाइन को जे दबा के ज्वाइन कर सकते हो, जे दबा के एंटर ज्वाइन कर सकते हो, पर इसका फिलहाल कोई मतलब नहीं बनता, मैं ऐसे बताने के लिए बताया। ओके, फिलहाल मैं यहाँ पर साउथ वेस्ट पर चला जाता हूँ फिर से। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये इस पार्ट को हम मूव करेंगे फिर से, सिलेक्ट नहीं होगा, इसको पूरा सिलेक्ट करना होगा। यहाँ से पूरा सिलेक्ट हो गया, एम दबा के एंटर मारूंगा, मूव करूंगा, कौन से पॉइंट के रिस्पेक्ट पर मूव करूंगा, सेंटर पॉइंट के रिस्पेक्ट पर। उसके बाद इस सेंटर पॉइंट यहाँ पर कहाँ गया, मिल गया, क्लिक कर दिया, काम खत्म। उसके बाद हम यहाँ पर प्रेस पुल को फिर से लेंगे और अभी हम पुल नहीं, प्रेस का इस्तेमाल, अभी तक इतने देर तक हमने पुल पुल का इस्तेमाल किया, अभी हम प्रेस का इस्तेमाल करेंगे। इसको क्लिक करके प्रेस कर देंगे, ये देखो गायब हो गया, काम खत्म। उसी तरह हम नीचे भी यहाँ पर ले लेंगे, फिर से तुम यूसीएस दबा के एंटर मारो, यूसीएस दबा के डबल एंटर मारो, हमारा लाइन ये जो पूरा जो क्या बोलते हैं फेब्रिक, स्पेस टाइम फेब्रिक जैसा लग रहा है। <laughs> ओके, फिजिक्स का स्टूडेंट हो ना तो तुम्हें पता होगा Einstein, relative theory of relativity, general theory of relativity, special theory of relativity वगैरह वगैरह जो भी हो हम AutoCAD कर रहे थे ना। फिलहाल हम लाइन लेके इंटर मारेंगे, एल दबा के यहाँ पर क्लिक करके इधर कितना जाऊँगा 62 दबा के इंटर मारूंगा, काम खत्म। उसके बाद ऊपर ये देखो एल दबा के इंटर मारो, मैं बात करते करते थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। यहाँ पर सेंटर पॉइंट से ही मैं एक लाइन ले लेता हूँ, यहाँ पर लाइन कितना लूँगा सिक्सटीन, सिक्सटीन नहीं नाइन, ये देखो पिक्चर में है नाइन दबा के एंटर मारूंगा। ओके, अगर आपको पिक्चर में दिख नहीं रहा तो मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर कलर लेके ये देखो यहाँ पर नाइन, नाइन अंदर गया है और ये है पूरा है यहाँ पर अठारह। ओके, तो ये हमारा अठारह था। ओके, तो फिलहाल मैं इसको एस्केप करता हूँ। एस्केप करने के बाद एल दबा के एंटर मारूंगा, उसके बाद इस पॉइंट से इस पॉइंट तक क्लिक करूंगा, एस्केप मार के स्पेस दबाऊंगा, उसके बाद इस पॉइंट से इस पॉइंट तक लूंगा, काम खत्म, एस्केप मारूंगा। उसके बाद ये वाला जो लाइन है इसको मैं डिलीट कर दूंगा। डिलीट करने के बाद ये मैं पूरा यहाँ पर सॉरी ये मैं यहाँ पर पूरा सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करने के बाद एम दबा के एंटर मारूंगा, मूव करूंगा। उसके बाद इस मिडिल पॉइंट को लेकर मैं यहाँ पर सेंटर पॉइंट कहाँ गया, ओके इस इस पॉइंट पर पेस्ट कर दो, वहाँ पर सेंटर पॉइंट पर ही क्लिक कर दो। उसके बाद हम यहाँ पर प्रेस करेंगे, इसको फिर से प्रेस पुल को लेकर हम इसको सिलेक्ट करके नीचे की तरफ ले जाके प्रेस कर देंगे। तो देखो हमारा काम खत्म। उसके बाद हम इसको यूनियन करेंगे। यूनियन करने का ये वाला ऑप्शन है, इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद पूरा सिलेक्ट करेंगे, पूरा सिलेक्ट करने के बाद एंटर मारेंगे। उसके बाद हम इसको क्लिक करके स्मार्ट मूव की मदद से इसको मूव कर लेंगे और यहाँ पर एस्केप मारने के बाद, मतलब अनसेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इन पूरे ऑप्शन को डिलीट मार देंगे। डिलीट मारने के बाद हम देखेंगे कि इसके साथ अलाइन है कि नहीं, नहीं तो हमें वो थ्री डी रोटेट करना होता। हम यहाँ पर इसको इधर ले जाके उसके बाद इधर ले जाके रख देते हैं। ओके, ये हमारा फाइव फिफ्थ पार्ट पैड कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट असाइनमेंट पर।